अपने बेटे के बालों को मजबूत घना बनाने के लिए मैं यूज़ करती हूँ Ayur herbal amla shikakai and reetha shampoo. जो शैम्पू इतना ज़्यादा अच्छा है कि इसके रेगुलर यूज़ से आपके हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी ख़त्म होगी, प्लस आपके बालों की लेंथ भी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ होगी। Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आप सबको jashan के बाल काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगते हैं, काफ़ी हेल्दी लगते हैं। मुझे बहुत सारे कमेंट आते हैं कि jashan के बाल इतने लंबे कैसे हुए, jashan की एज अभी काफ़ी ज़्यादा कम है तो वो जूड़ा क्यों करके रखता है, या फिर वो आ, मतलब उसके बाल इतने हेल्दी कैसे हैं, इतने लंबे कैसे हैं। तो गाइस, मैं jashan के बालों की काफ़ी अच्छी केयर करती हूँ, जिस वजह से उसके बाल काफ़ी ज़्यादा लंबे हैं, स्ट्रॉन्ग हैं, हेल्दी हैं। तो jashan के बालों पर टाइम पर ऑयलिंग करना, हेयर वॉश करना, शैम्पू एंड ऑयलिंग दो चीज़ें ऐसी हैं जो कि हम रेगुलर अच्छी तरह से यूज़ करेंगे तो हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेंगे। शैम्पू हमारे बालों पर अच्छी तरह यूज़ होना चाहिए, हमारे बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन होने चाहिए, तभी हमारे बाल लंबे हो सकते हैं। इसके अलावा ऑयलिंग, ऑयलिंग अगर हम अपने बालों पर टाइम पर करेंगे, अपने बालों को बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं रखेंगे, रूखा सूखा नहीं रखेंगे, तो हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेंगे। हमेशा हमेशा के लिए आपके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेंगे। तो jashan के बालों पर मैं सिर्फ इन दो चीज़ों का ध्यान रखती हूँ, एक तो शैम्पू और दूसरा ऑयलिंग। तो शैम्पू के लिए आप सबको पता है कि मैं कौन सा शैम्पू यूज़ करती हूँ। अब तो मैंने काफ़ी उसकी बॉटल्स यूज़ कर ली हैं, इतनी ज़्यादा मैंने उसकी बॉटल्स यूज़ कर ली हैं कि वो शैम्पू मेरा फेवरेट हो चुका है। तो अगर आप सब अपने हेयर से रिलेटेड कोई भी आपको परेशानी है, आपके बाल बढ़ नहीं रहे हैं, लेंथ नहीं इंक्रीज़ हो रही है, या फिर आपके बालों की ग्रोथ रुक गई है, हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो इसके कारण, इसका कारण यही हो सकता है कि आप अपने बालों की अच्छी केयर नहीं करते हैं, अपने बालों पर टाइम पर ऑयलिंग नहीं करते हैं, या फिर शैम्पू आप अच्छा वाला यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो जो शैम्पू मैं यूज़ करती हूँ काफ़ी ज़्यादा रीज़नेबल है, काफ़ी ज़्यादा सस्ता शैम्पू है और उसके रिज़ल्ट इतने ज़्यादा अच्छे हैं। मुझे ये शैम्पू यूज़ करते हुए कम से कम तीन साल हो चुके हैं। मैंने कम से कम इसकी पचास साठ बॉटल्स यूज़ कर ली हैं, जो कि वन वन के जी की बॉटल्स हैं। इतनी बॉटल्स मैंने इसकी यूज़ कर ली हैं। इतनी बॉटल्स यूज़ करने के बाद ही मैं अपना ऑनेस्ट रिव्यू आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि ये शैम्पू इतना ज़्यादा अच्छा है। तो गाइज़, मैं बात कर रही हूँ Ayur herbal shampoo के बारे में, जिसके कारण jashan के बाल इतने ज़्यादा लंबे, इतने स्ट्रॉन्ग, इतने हेल्दी हुए हैं। तो अब तो jashan भी ट्वेल्व ईयर्स का हो गया है, तो jashan को ये वाला शैम्पू यूज़ करते हुए कम से कम तीन साल से भी ज़्यादा हो चुके हैं। Ayur herbal shampoo आंवला शिकाकाई रीठा इसके मेन इंग्रेडिएंट्स है। इतना अच्छा वाला शैम्पू है। इस शैम्पू के रेगुलर यूज़ से ना तो आपके हेयर फॉल होगा और ना ही हेयर से रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम होगी। वन के जी की हर बार मैं ये बॉटल बाई करती हूँ। इतनी बॉटल्स मैंने इसकी यूज़ कर ली हैं। हमारे घर में हर कोई यही वाला शैम्पू यूज़ करता है। इससे आपके बाल इतने ज़्यादा हेल्दी रहेंगे, सॉफ्ट रहेंगे। आपका अगर आप इसे रेगुलर यूज़ करेंगे ना तो फेवरेट शैम्पू आपका ये वाला बन जाएगा।
तो लोकल मार्केट स्टोर से आप इजीली इसे बाई कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह की इसकी पैकेजिंग है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी पैकेजिंग है इसकी और काफ़ी टाइम तक आपका ये वाला शैम्पू चल जाएगा क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल शैम्पू है। क्वांटिटी आपको इसकी इतनी ज़्यादा मिलेगी, इतना अच्छा ये लेदर करता है। तो आप मेरी पिछली कोई भी वीडियो निकाल कर देख लें, मैंने यही वाला शैम्पू सबसे ज़्यादा यूज़ किया है। आंवला, शिकाकाई, रीठा इसके मेन इंग्रेडिएंट्स है, बिल्कुल नेचुरल शैम्पू है। इसके इंग्रेडिएंट आप देख सकते हैं कि कितने ज़्यादा अच्छे हैं। ये हमारे बालों के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे साबित होते हैं। तो गाइज़ इसका प्राइस जो है वो टू सेवेंटी रुपीज़ है, वन के जी की ये बोतल है, वन थाउजेंड एम एल की। तो आपको कोई ना कोई इस पर अच्छा डिस्काउंट ज़रूर मिल जाएगा। काफ़ी लंबे टाइम तक आप ये वाला शैम्पू यूज़ कर सकते हैं, अच्छी खासी आपको इसकी शेल्फ़ लाइफ भी मिलती है। तो मेरी रिकमेंडेशन पर आप इसे रेगुलर यूज़ करके देखें, हर्बल शैम्पू है, आपका फेवरेट शैम्पू बन जाएगा। अगर आपके हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हो रहा है, आपके बालों की लेंथ इंक्रीज़ नहीं हो रही है, आपके हेयर ग्रोथ नहीं हो रहा, न्यू हेयर ग्रोथ नहीं हो रही है, तो आप ये वाला शैम्पू रेगुलर यूज़ करके देखें। अपने बच्चों को ये वाला शैम्पू यूज़ करें तो मैं अपने बेटे को यही वाला शैम्पू रेगुलर यूज़ कर रही हूँ, जिसकी वजह से jashan के बाल इतने ज़्यादा लंबे हुए हैं, इतने स्ट्रॉन्ग हैं, इतने हेल्दी हैं। jashan हर टाइम अपने बालों को कवर करके रखता है। जैसे कि आप सबको पता है कि jashan एक सिख बॉय है, तो हर टाइम मैं उसके बालों पर ऑयलिंग करके ब्रेड बनाकर जूड़ा करके रखती हूँ, जिसका, जिस वजह से भी ना उसके बाल काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहते हैं। हम अपने बालों को बहुत ज़्यादा रूखा सूखा रखेंगे, ड्राई रखेंगे, हर टाइम ओपन रखेंगे तो हमारे बाल टूटने स्टार्ट हो जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं, हेयर फॉल काफ़ी ज़्यादा होने लग जाता है। तो देखिए jashan को हेयर वॉश के लिए मैं यही वाला शैम्पू यूज़ करती हूँ। वीक में दो बार आपको हेयर वॉश ज़रूर करना है और सबसे बड़ी बात कि अपने बालों पर ऑयलिंग ज़रूर करनी है। जब आपके बाल अच्छी तरह से ड्राई हो जाएं तो अपने बालों पर अच्छी तरह से ऑयलिंग कीजिए, टेंगल्स को रिमूव करके ब्रेड बनाकर रखें, हर वक्त अपने बालों को कवर रखें, फिर आपको हेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ना ही आपके हेयर फॉल होगा, ना ही आपके आ, मतलब डेंड्रफ की प्रॉब्लम होगी या फिर आपके बाल आ, जल्दी लंबे होंगे। ये सारी चीज़ें अगर आप फेस कर रहे हैं तो आप ये वाला शैम्पू रेगुलर यूज़ करें। इतना अच्छा लेदर करता है, इतनी अच्छी इसकी झाग होती है, इसकी जो फ्रेगनेंस है वो काफ़ी ज़्यादा माइल्ड है, काफ़ी अच्छी इसकी फ्रेगनेंस है। हर्बल शैम्पू है तो हमारे बालों पर कोई भी किसी भी तरह का ये नुकसान नहीं करेगा। आप रेगुलर ये वाला शैम्पू यूज़ कर सकते हैं। मैन, वुमेन, किड्स, हर किसी को आप ये वाला शैम्पू यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज़ अगर आप अपने बालों को लंबा बनाना चाहते हैं, मजबूत घना बनाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी लगें, आपकी ब्रेड काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हो, तो आप ये वाला शैम्पू रेगुलर यूज़ कीजिए।
एक, दो, तीन बार यूज़ करने से आपको रिज़ल्ट नहीं पता लगेंगे। रिज़ल्ट आपको तब पता लगेंगे जब आप इसे रेगुलर यूज़ करेंगे और सेकंड अपने बालों पर ऑयलिंग भी करेंगे। तो ऑयलिंग के लिए अगर आप पूछेंगे तो मैं मस्टर्ड ऑयल jashan को यूज़ करती हूँ, जो कुकिंग ऑयल है, कुकिंग के लिए यूज़ किया जाता है मस्टर्ड ऑयल, वो मैं अपने बेटे को यूज़ करती हूँ। तो सिर्फ ये दो चीज़ें ट्राई करके देख लीजिए, इससे आपके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हो जाएंगे। होप गाइज़ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thanks for watching.